और क्या था सर हमारा आज का, चलिए अब जो बच्चे नए ज्वाइन होते हैं डेली बेसिस पे, मैं उन सभी को, चाहे ऑफलाइन में हो चाहे आपके ऑनलाइन में बच्चे हो, पुरानी क्लासेस के जो बच्चे लाइव क्लासेस में हैं या ऑनलाइन क्लासेस में, उनको तो वीडियोस कंटेंट में मिल जाएगा। जो बच्चे ऑफलाइन में हैं उनको मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा ताकि पिछला बैकअप आप देख के आए। आपका एग्जाम फेब में स्टार्ट हो जाएगा तो इतना समय नहीं है कि आपको बार बार वो क्लासेस कराया जाए, क्योंकि ये चैप्टर अभी चल के बस 26 तारीख तक रुक जाइए। 26 के बाद एक पेपर 28 का है, क्रिसमस डे निकलते ही आपकी क्लासेस को मैं क्या करने वाला हूँ, रेगुलर। और जल्दी से जल्दी मेरी कोशिश है कि आपका सिलेबस को पहले ख़त्म कराया जाए। रिवीजन का तो मैं गारंटी नहीं लेता, लेकिन हाँ, जैसे मैं शॉर्ट रिवीजन की बात करूं, मैं एक घंटे के अंदर पूरा सिलेबस खत्म करने की बात करूं, तो जैसे फास्ट रैपिडली मैं इसको खत्म कर सकता हूं। रैपिडली आपको तभी फायदा मिलेगा, जैसे आज वाला एडजस्टमेंट मैंने पूरा रिवाइज करा है, मुश्किल से 10 मिनट लगा, उस बच्चे को सारी बात समझ में आ जाएगा जिसने पढ़ रखा है। जिसने नहीं पढ़ा होगा उसको लगेगा भाई ये तो हमारे कुछ पल्ले ही नहीं पड़ा, क्या क्या एक्स्ट्रा बातें बोल दी। जिसने पढ़ रखा है उसको रिकॉल हो जाएगा। तो रैपिडली रिवीजन तो आपका होगा, लेकिन डिटेल रिवीजन फिर से एक एक क्वेश्चन करना टाइम के कमी की होने की वजह से हम नहीं कर पाएंगे। हाँ, पेपर अगर एक्सटेंड होता है तो फिर देखेंगे, वो तो हमारे पास टाइम अवेलेबल है। हमारा टारगेट रहेगा कि 5 से 7 फरवरी तक हम अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लें, जिसमें से अभी पहला ही चैप्टर स्टार्ट हुआ है हमारा final account. काफी बच्चों को तो अभी ये भी नहीं पता है सर कि हमारा b.com के अंदर अभी पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी, वो सोच रहे हैं कि अभी होगी धीरे धीरे। और कुछ बच्चों के माइंड में ना ये भी डाउट है, मैंने हालांकि कई बार क्लियर किया है सर, कुछ बच्चे सोच रहे हैं सर जैसे हमारा सब्जेक्ट अकाउंट है, तो अकाउंट के अंदर बच्चे बोल रहे हैं सर हमारे अकाउंट में ना 5 यूनिट है। नॉन कॉलेज वाले हों चाहे रेगुलर वाले हैं, उनको ये समझ में तो आ गया 5 यूनिट है, और 5 यूनिट के अंदर मान लेते हैं 10 चैप्टर है। तो कुछ बच्चे सोच रहे हैं कि सेमेस्टर 1 और सेमेस्टर 3, तो बच्चों के माइंड में है 5 चैप्टर अभी आ जाएंगे और बाकी के 5 चैप्टर हमारे सेमेस्टर 2 में काम आएंगे। तो ऐसा नहीं है, यहाँ पे ही आपका पूरा का पूरा बुक खत्म होगा। ये रियलिटी है, बहुत बच्चे के माइंड में ये चल रहा होता है कि सेमेस्टर 1 सेमेस्टर 2, स्कूल वाली आदत लगी होती है, फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म, तो वहां पे क्या होता है फर्स्ट टर्म के अंदर आधा सिलेबस आता है और सेकंड टर्म में क्या होता है पूरा। तो यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ जो है सेमेस्टर 1 फर्स्ट टर्म मान लो, फाइनल टर्म मान लो, जो है सो यही है पूरी किताब। सेकंड सेमेस्टर के अंदर तो आपको दूसरे सब्जेक्ट्स मिलने वाले हैं, ये सब्जेक्ट्स तो सारे खत्म हो जाएंगे, दूसरे सब्जेक्ट। अब मैं यहाँ पे बोलूंगा काफी सारे बच्चों ने ना एक ना कुछ बच्चों का मैंने देखा मेंटेलिटी के ए, दो सब्जेक्ट था, एक था फाइनेंस फॉर एवरीवन सब्जेक्ट और एक सब्जेक्ट था फाइनेंस फॉर एवरीवन के जगह पे रंगमंच के नाम से था, हिंदी का सब्जेक्ट था कुछ। तो बच्चे सोचते हैं कि नाम से वो देखो, मैं कहूँ तो फाइनेंस फॉर एवरीवन का आपको ना तो स्टडी मटेरियल मिलेगा ना क्लासेस मिलेगी, कुछ नहीं मिलने वाला मार्केट के अंदर, आप परेशान रहोगे। हिंदी का आपको सब कुछ मिल जाएगा, इनफैक्ट हिंदी का स्टडी मटेरियल अपलोड भी हो चुका है, तो आप साइट पे जाओगे तो जिन बच्चों ने फाइनेंस फॉर एवरीवन पहले आप देख लीजिएगा, मेरे कहने पे नहीं, स्टडी मटेरियल पहले आप देख लीजिएगा, कंटेंट देख लीजिएगा, आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि उसको फाइनेंस फॉर एवरीवन का मतलब होता है कि आप अपने जीवन काल में अपने normal day to day routine में हर चीज जो कि कॉमर्स से रिलेटेड है वो आना चाहिए, चाहे आपको बैंकिंग हो, चाहे आपको इंश्योरेंस हो, चाहे आपको अकाउंटिंग हो, चाहे आपका टैक्सेशन हो, यानी ईच एंड एवरीथिंग की थोड़ी थोड़ी नॉलेज दी गई है आपको, चाहे आपका कंपनी से रिलेटेड हो, तो वो हो गया फाइनेंस फॉर एवरीवन। तो उसको पढ़ना एक सिस्टमेटिक मेरे हिसाब से सिलेबस देखो रियल लाइफ के लिए ठीक है, लेकिन उसको पढ़ाने वाला भी होना चाहिए और उससे रिलेटेड कुछ सिस्टमेटिक हमारे पास स्टडी मटेरियल भी होना चाहिए जो कि मार्केट में अवेलेबल नहीं है। लेकिन हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आप पढ़ते आए हो और टेंथ के अंदर तो आपके पास कंपलसरी था, कुछ बच्चों ने ट्वेल्थ में छोड़ा होगा और फर्स्ट ईयर में तो आपके कंपलसरी होंगे, चाहे बच्चा रेगुलर का है, चाहे एसओएल का है, चाहे एनसी वेब का, कहीं का भी है, हिंदी से बच नहीं सकते। तो एक रंगमंच नाम से सब्जेक्ट था या फिर हिस्ट्री नाम से सब्जेक्ट था, मेरे हिसाब से उसके अंदर आपको ज्यादा बेनिफिट इजी तरीके से आप कर सकते हो। तो जिन बच्चों ने ले लिया सर वो क्या करें, फॉर्म तो भरा जा चुका, वो फ्री ऑफ कॉस्ट जाके एसओएल डिपार्टमेंट में जाके अपने इस सब्जेक्ट को चेंज करा सकते हैं। कब करवा सकते हैं सर? एग्जाम से पहले पहले तक आप सिलेबस को जाके चेंज करवा सकते हैं। कोर सब्जेक्ट को नहीं बदला जा सकता, लेकिन ऑप्शन में चाहे साइबर कैफर वालों ने गलती कर दी, चाहे आपने जल्दबाजी में गलत भर दिया, तो उसको चेंज कराया जा सकता है, उसके कोई चार्जेस नहीं होता उसके। लेकिन डेट शीट एग्जाम के आने से पहले, रोल नंबर आने से पहले, यानी आप मान के चलिए जनवरी आपके पास पूरा है, एक बार देखिए समझिए, किसी बच्चे को हो सकता है फाइनेंस फॉर एवरीवन बहुत अच्छा लग रहा हो तो वो उसी में बने रहे, जिसको लग रहा है कि भैया कुछ समझ ही नहीं आ रहा, कुछ है ही नहीं, तो वो जाके वहां पे क्या कर सकते हैं, चेंज करा सकते हैं। तो डरने वाली कोई बात नहीं है, मैं डरा नहीं रहा, आप एक बार जरूर इस पर नोटिस करिएगा। चलिए अब एक सेक्शन देखिए, ध्यान दीजिएगा।